तो यार SRK की मोस्ट अवेटेड फिल्म Jawan का प्रीव्यू आ चुका है एंड अगर इसे ट्रेलर भी कहा जाए तो वो गलत नहीं होगा, क्योंकि अगर इस प्रीव्यू वर्ड को हम लोग सर्च करते हैं तो इसका मतलब होता है एक एडवर्टीजमेंट जिसमें कि movies के शॉर्ट सीन्स को कट करके दिखाया जाता है, तो इसे प्रीव्यू या फिर ट्रेलर दोनों कहा जा सकता है। अब अगर बात की जाए इस प्रीव्यू के बारे में तो ये दो मिनट थर्टीन सेकंड का वीडियो हमें काफी ज्यादा एंटरटेन करता है एंड साथ ही साथ ये फील भी करवाता है कि पठान का रिकॉर्ड तो ये हंसते खेलते तोड़ देगी, क्योंकि जिस तरह के मांस मसाला के साथ इसे हमारे सामने प्रेजेंट किया गया है ये हमें काफी ज्यादा मजा देता है। एंड SRK को यहाँ पर एटली कुमार ने जिस तरह से एक नए अंदाज में इस फिल्म में पेश किया है कि इस प्रीव्यू में ही हमें वो जादू दिखता है। एंड यहाँ पर SRK को अलग अलग लुक्स में दिखाया गया है एंड उनके ये सारे कैरेक्टर्स इस फिल्म की तरफ लोगों को अट्रैक्ट करने में सफल होते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। एंड और एक इंटरेस्टिंग बात कि जैसे ही Jawan के प्रीव्यू को रिलीज किया गया, भाई साहब यूट्यूब का तो पूरा सर्वर ही क्रैश हो गया, क्योंकि व्यूज तो तीन से चार हजार के आसपास ही दिखाई दे रहे थे पर लाइक्स तीन से चार लाख। तो यार इसे कहते हैं हाइप एंड क्रेज। यूं ही SRK को बॉलीवुड का किंग नहीं कहा जाता, इसीलिए कहा जाता है कि कमबैक ऐसा करो कि आपके अगली फिल्म के लिए सिर्फ चार लोग नहीं बल्कि चार करोड़ लोग मिलकर यूट्यूब का सर्वर ही हैंग करवा दे। तो अब अगर आगे बढ़ते हुए इसकी स्टोरी के बारे में बात की जाए तो देखो ये Jawan का जो प्रीव्यू है वैसे तो दो मिनट थर्टीन सेकंड का है, पर ये अपनी स्टोरी के बारे में उतना ज्यादा कुछ रिवील करता नहीं है, क्योंकि इसमें ढेर सारे सीन्स को बहुत ही ज्यादा कट्स के साथ दिखाया गया है। पर जितना समझ में आता है उसके बारे में बताया जाए तो इस प्रीव्यू के स्टार्टिंग के डायलॉग्स को सुनकर एंड इसे देखकर यही समझ में आता है कि SRK इसमें एक विजिलेंटी कैरेक्टर प्ले करते हुए नजर आएंगे। एंड ऐसे कैरेक्टर्स बेसिकली इसी कॉन्सेप्ट पर बेस्ड होते हैं कि समाज में जो कुछ बुराइयां होती है एंड जो कुछ गवर्नमेंट से ऑफिशियली हैंडल नहीं हो पाता है एंड साथ ही साथ गवर्नमेंट के अंदर भी कुछ ऐसे करप्ट लोग होते हैं जो इसे हैंडल नहीं करना चाहते, तो ऐसी स्थिति में उन विजिलेंटी कैरेक्टर्स का आगमन होता है एंड वे लोग इसे अपने तरीके से हैंडल करते हैं, जो कि ऑफिशियली देखा जाए तो ये उनका रास्ता सही नहीं है, पर वो जो काम कर रहे होते हैं वो समाज के नजर में अच्छा होता है एंड इसीलिए लोग इन कैरेक्टर्स को बहुत ही ज्यादा सपोर्ट भी करते हैं। एंड लोगों का ये सपोर्ट इस ट्रेलर में भी हमें देखने को मिलता है कि किस तरह से लोगों ने भी इस पट्टी वाले मास्क को पहना हुआ है, जो कि इस फिल्म में SRK का आइडेंटिफिकेशन होने वाला है। इसके बाद यहाँ पर कुछ सीन्स नॉर्थ ईस्ट का भी दिखाया गया है एंड यहाँ पर कुछ गैंग्स लोगों पे अटैक करती हुई दिखाई दे रही है एंड SRK यहाँ पर उन लोगों को प्रोटेक्ट कर रहा है। एंड साथ ही साथ यहाँ पर हम ये भी देख सकते हैं कि SRK का फुल बॉडी पट्टी से कवर अप किया गया है, जो कि काफी हद तक हमें मून नाइट की याद दिलाता है। एंड अगर SRK की लुक्स की बात करें तो इस फिल्म में लगभग चार से पांच लुक उनके दिखाए गए हैं। एंड हाँ, ये भी बताया जा रहा है कि SRK का इस फिल्म में डबल रोल होने वाला है। एंड अगर इसे ध्यान में रखकर इस फिल्म के मेन प्लॉट का अंदाजा लगाया जाए तो हो सकता है कि इसमें SRK का double role father and son के कॉन्सेप्ट पे बेस्ड हो, जिसमें से उसका फादर वाला कैरेक्टर हो सकता है पहले फौज में हो एंड कुछ ऐसे रीजन से उसकी डेथ हो जाती होगी जिसके चलते उसका बेटा यानी कि वो भी SRK ही होगा एंड वो अपने फादर के दुश्मन को एंड उसके जैसे लोगों को अनऑफिशियली तरीके से सजा देगा। एंड उसकी एक टीम भी होगी जिसमें कि गर्ल्स होंगी और ये एक तरह से वुमेन्स पावर को सिंबलाइज करता हुआ नजर आता है। एंड उनके अगेंस्ट यहाँ पर कॉप्स के रोल में विजय सेतुपति एंड नयनतारा दिखाई देने वाली है, जो कि SRK एंड उसकी टीम को रोकने का काम करेंगे। और इसके अलावा इसमें दीपिका एंड संजय दत्त का एक स्पेशल अपीयरेंस होने वाला है और साथ ही साथ इसमें Thalapathy Vijay इसमें एक कैमियो मारते हुए भी नजर आएंगे। और इस प्रीव्यू के एक्शन एंड विजुअल्स की बात करें तो वो काफी ज्यादा कमाल का दिखाई दे रहा है। एंड एक्शंस की बात करें तो स्पाइरो रोजेटोस ने इसमें एक्शंस को डायरेक्ट किया है। एंड विजुअल्स की बात करें तो इसमें शाहरुख खान की खुद की कंपनी जो कि रेड चिलीज एंटरटेनमेंट है, इसी ने इसमें वीएफएक्स का काम किया है। एंड शाहरुख खान के जो डायलॉग्स इसमें है वो काफी ज्यादा बैडएस है, जिसमें वो ये बोलते हुए नजर आ रहे हैं कि जब मैं विलन बनता हूँ तो मेरे सामने अच्छे अच्छे हीरो टिक नहीं पाते। एंड इस स्टेटमेंट से मैं खुद एग्री करता हूँ, क्योंकि आप याद करो वो तीस साल पहले की आइकॉनिक मूवीज डर एंड बाजीगर, जिसमें शाहरुख ने नेगेटिव रोल प्ले किया है। एंड जिस तरह से उनकी परफॉर्मेंस थी, डर फिल्म को सनी देओल की फिल्म ना कहकर SRK की फिल्म कहकर बुलाया जाता है। अब आगे इसके बैकग्राउंड स्कोर यानी कि बीजीएम की बात की जाए तो Jawan के म्यूजिक को अनिरुद्ध रविचंद्रन जी ने कंपोज किया है, जिन्होंने विक्रम फिल्म में भी कई सारे बैडेस म्यूजिक को कंपोज किया है। एंड Jawan का बीजीएम भी बैकग्राउंड में बजता हुआ मेन कैरेक्टर के लिए काफी ज्यादा मासी फील करवाता है। तो अब ओवरऑल बात करें इस प्रीव्यू की, तो जिस तरह से इन्होंने अलग अलग स्टेट्स की टैलेंट को एक साथ कोलैबोरेट करके हमारे सामने प्रेजेंट किया है, ये हमें एंटरटेन तो पूरा करती है। पर हम लोग अभी मूवी आने का इंतजार करते हैं, तब हमें पता चलेगा कि एक्चुअल में ये मूवी कितने रिकॉर्ड्स बनाती है, क्योंकि ये ट्रेलर उतना ज्यादा अपनी स्टोरी के बारे में रिवील नहीं करती है। पर मैंने अपने थॉट्स के अकॉर्डिंग इस फिल्म के बारे में जितनी भी प्रेडिक्शन हो सकी उतना किया। तो अगर आप लोग के भी ओपिनियंस मुझसे मिलते हैं तो comment में एग्रीड जरूर लिख देना। एंड अगर आप लोग मेरी इस प्रेडिक्शन से एग्री ना करते हो तो अपने अपने ओपिनियंस भी कमेंट्स में बता देना। तो अब इसी के साथ आज की वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं और हम लोग मिलेंगे फिर से एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय।